नमस्कार दोस्तों, आज सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली अपना डिसीजन सुना दिया है कि फाइनल ईयर की एग्ज़ाम्स होगी कि नहीं होगी। तो उसके लिए उसने तीन चार पॉइंट्स दिए हैं। उन पॉइंट्स में सबसे पहला ये पॉइंट कहा है सुप्रीम कोर्ट ने अपने रिजल्ट में, अपने डिसीजन में ये कहा है कि deadlines can be altered by the state but exam will be held. मतलब अगर जो तीस सितंबर जो डेडलाइन यूजीसी ने दी थी, वो यू वो डेडलाइन को स्टेट एक्सटेंड कर सकता है, लेकिन एग्ज़ाम होगी ही। फिर एक और पॉइंट सुप्रीम कोर्ट ने रखा है कि state can not promote student without final year examination. मतलब कि वही कि अब जो स्टेट है वो फाइनल ईयर स्टूडेंट को बिना एग्ज़ाम के प्रमोट नहीं कर सकता है। और एक महाराष्ट्र स्टूडेंट के लिए एक अच्छी बात लिखी है कि the decision by state of Maharashtra under the DM act to not hold exam shall prevail. मतलब यहाँ देखने को ऐसा मिला है कि जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है वो अपने हिसाब से डिसीजन कर सकती है, क्योंकि जो उसका डीएम एक्ट था ना, डीएम मतलब डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट था, उसके थ्रू जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है वो चाहे तो एग्ज़ाम करा सकती है या फिर वो जो वो डिसीजन करना चाहती है वो डिसीजन उसका माना जाएगा। यहाँ पे महाराष्ट्र को एक मतलब एक तरीके से महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स के लिए एक अच्छी खबर है कि उनकी जो स्टेट बॉडी है वो जैसा चाहती है वैसा होगा। लेकिन कुल मिला के जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन यही रहा कि फाइनल ईयर की एग्ज़ाम्स होगी। ये लिखा है यहाँ पे state can not promote student without final year examination. तो कुल मिलाकर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन यही रहा कि फाइनल ईयर की एग्ज़ाम होगी और बिना फाइनल ईयर एग्ज़ाम के स्टूडेंट को प्रमोट नहीं कर सकती स्टेट, लेकिन महाराष्ट्र गवर्नमेंट अपने हिसाब से डिसीजन ले सकती है। इसके बाद एक, एक और चीज़ आपके साथ शेयर करनी थी मुझे। यहाँ देखिए एक न्यूज़पेपर में आर्टिकल छपा था कि Uttarakhand CM has fake degree and two birth dates. मतलब जब ये अभी जो एचआरडी मिनिस्टर हैं वो जब उत्तराखंड के सीएम थे तब उन पे मतलब तब की ये बात है, तो उनकी खुद दो जो डिग्रियां हैं वो खुद फेक डिग्रियां हैं उनकी, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने ऐसा एक न्यूज़पेपर उसने क्लेम किया है कि उनके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं उनमें डेट ऑफ बर्थ ही कुछ लिखे हुए हैं और उनके कुछ फर्जी दस्तावेज हैं वो सब पाए गए हैं। तो जो हमारे एचआरडी मिनिस्टर जो हैं उनकी खुद फेक डिग्रियां हैं और फिर वो ऐसा बोल रहे हैं कि अब फाइनल ईयर की एग्ज़ाम होनी चाहिए, तो सरासर ये गलत है। लेकिन अब जो डिसीज़न आया वो यही आया कि फाइनल ईयर की एग्ज़ाम होगी। चलिए आप, आप पॉजिटिव रहिए, एग्ज़ाम वगैरह अपना निपटा लीजिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहीं एंड करते हैं।